हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग?
ये आलू मटर की सब्ज़ी आप किसी भी सीज़न में बनाओ, गर्मी, सर्दी, बरसात बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन इसे कच्चे आलू से मत बनाना। उबले आलू से जो बनी हुई सब्ज़ी होती है ना आलू मटर की, वो भी इस तरीके से जो मैं आपको दिखा रही हूँ, दो मिनट में बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। कचौरी, पूरी, पराठा, रोटी, चावल किसी के भी साथ खाओ। आलू उबले हुए ले लिए हैं मैंने यहाँ पर, और अब मैं यहाँ पर लूँगी प्याज। तो मैं काट ले, काट रही हूँ प्याज, एक मीडियम साइज़ का प्याज काट लूँगी। और साथ ही में आप इसमें हरी मिर्ची काट लो, अदरक काट लो, लहसुन काट लो। तो अगर आप मिर्ची सॉरी लहसुन और प्याज नहीं खाते हो तो आप इसे अदरक और हरी मिर्च के साथ में तड़का लगाना और टमाटर की क्वांटिटी ज़्यादा डालना। तो यहाँ पर देखो मैंने सारी चीज़ें रखी हुई हैं लेकर के, हरी धनिया है, लहसुन है, टमाटर है, जो भी इसमें पड़ने वाला है इस रेसिपी में। तो अब आलू को कर लेंगे मोटा मोटा हाथों से कट, सॉरी मैश। तो चाकू बिल्कुल मत लगाना, कई सारे लोग उबले आलू को भी चाकू से काटते हैं टुकड़ों में, उससे बिल्कुल भी टेक्सचर नहीं आता सही। प्रेशर कुकर में बनेगी, कढ़ाई में बिल्कुल मत बनाना। कुकर में डाल दिया सरसों का तेल तीन बड़े चम्मच, और अब यहाँ पर डालेंगे इसमें हम जीरा। जीरा के साथ साथ आप थोड़ी हींग भी डाल सकते हो इसमें, बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी। और इसी के साथ आप चाहो तो सूखा लाल मिर्च भी डाल सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं डाल रही हूँ प्याज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन बारीक काट करके। और इस प्याज को हमें काफ़ी अच्छे से पकाना है, यानी कि इसका कच्चापन तो ख़त्म होना ही चाहिए, कलर खूब अच्छा सा आना चाहिए, एकदम लाल लाल कलर हो जाना चाहिए, कुछ इस तरीके का। ये जलने से पहले वाला जो स्टेज होता है ना प्याज का, बस वो वाला रखना है। इससे क्या है ना, बहुत अच्छी खुशबू आती है प्याज में। अब यहाँ डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर ज़्यादा डालेंगे, हल्दी आधा छोटी चम्मच, धनिया एक चम्मच भर के, आधा चम्मच ये स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे, लेकिन कलर के लिए थोड़ा कश्मीरी वाला डाल दीजिए। अब एक चौथाई चम्मच डाल दिया है गरम मसाला, और इसमें ज़्यादा कोई चीज़ नहीं जाएगी। अब पानी डाल देंगे तुरंत ही और पानी के साथ इसे पका लेंगे। यहाँ पे डाल दिया है एक टमाटर। सब्जी मैं थोड़ी ही बना रही हूँ, जो आलू मैंने उबाले थे सारे पूरे की नहीं बना रही हूँ। यहाँ पे डाल दिया है मटर, और आलू मटर और टमाटर आपको लगभग लगभग आगे पीछे ही डालने हैं और इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। टमाटर को तो बिल्कुल भी नहीं पकाना है। इसके बाद ही हम जो हमने आलू मैश करके रखे थे मोटे तोड़ करके इन्हें डाल देंगे। और आलू को भी बहुत ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना है। मतलब ये रेसिपी इतनी आसान है, इतनी जितना आप इसे सिंपल तरीके से बनाओगे ना ये उतनी टेस्टी लगेगी। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा भूनने भानने के चक्कर में पड़ोगे ना कि अब मैं उसे बहुत अच्छे से भूनूँ, बहुत अच्छे से खूब सारे मसाले डालूँ, तो ये उतनी टेस्टी नहीं लगती है। तो देखो बस मैंने इसमें मसाले में मिक्स किया है आलू को और डाल दिया है एक गिलास के लगभग पानी। हल्का सा पतली पतली बनाऊंगी ये सब्ज़ी, क्योंकि आज मेरा मन था कि ये सब्ज़ी ना थोड़ी सी पतली पतली मिले, जैसे कि बाज़ार में मिलती है ना कई बार कचौरी वगैरह खाने के साथ जो आलू की सब्ज़ी मिलती है।
अब यहाँ पे हम लगा देंगे ढक्कन और ढक्कन लगा के इसमें हम लगाएंगे चार सीटी हाई फ्लेम पे। इससे क्या होता है कि उबली हुई आलू में जो है ना वो टेस्ट अच्छे से अंदर तक फ्लेवर घुस जाता है। तो यहाँ पर देखो ढक्कन खोल लिया है और हमारी आलू टमाटर की सब्ज़ी है ना, इसे दोबारा भी मैं नहीं पकाऊंगी। इसमें ढेर सारा हरा धनिया डालूंगी और मिक्स कर दूंगी अच्छे से। अब ये सब्ज़ी आपकी तैयार है। मैंने इसे आलू के पराठे के साथ भी ट्राई किया था, बहुत टेस्टी लग रही थी। आप इसे पूरी और रोटी चावल के साथ तो आप मज़े ले ही सकते हो। तो ये सिंपल सी आलू मटर की सब्ज़ी पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करना और चैनल सब्सक्राइब।